ऑल इज़ वेल जी हाँ ऐसा ही कुछ हमें हमारी सरकार बताती है जिससे पूरी दुनिया इत्तेफाक नहीं रखती है। Global Hunger Index, इसका मतलब है कि दुनिया भर में कितनी भुखमरी हिंदुस्तान में है, कितने लोग भूखे सोते हैं, कितने बच्चे अंडर न्यूट्रिएस्ट होते हैं। जी हाँ आपको बताया कि Global Hunger Index ने हिंदुस्तान को एक सौ सत्ताईसवें, एक सौ सत्ताईस में से एक सौ पाँचवें पायदान पे रखा है। हमसे आगे तो Nepal, Bangladesh, सूडान और म्यांमार जैसे देश हैं जिनमें इतनी गरीबी, इतनी भुखमरी नहीं है। जी हाँ Global Hunger Index जो है हर आठ साल में समीक्षा करती है, जिसके बाद रिपोर्ट दुनिया भर को पब्लिश करती है। और इस बार हिंदुस्तान का जो स्कोर है वो बेहद ख़तरनाक 27.3 बताया जा रहा है। अब बात कर रहे थे फूड सिक्योरिटी, जिसे हम राइट टू फूड के नाम से भी जानते हैं। राइट टू फूड आए हुए 2013 में ये पास किया गया था, अब 11 साल हो गए और तकरीबन 2014 से बीजेपी की सरकार चल रही है, जिसके बाद हिंदुस्तान की कंडीशन लगातार ख़राब होती जा रही है। जी हाँ, हमसे टैक्स के पैसे वसूले जाते हैं, कहा जाता है कि गरीबों को खाना भी बांटना है, राशन भी दे दिया जाता है, लेकिन उसके बावजूद ऐसा क्या है कि दुनिया भर में हिंदुस्तान के नाम की किरकिरी हो जाती है। जब global food index, global hunger index जब इशू किया गया, जब जारी किया गया, तो बताया जाता है कि हिंदुस्तान के बच्चों को बराबर खानी, खाना नहीं मिलता है। हालांकि 2016 के बाद कुछ स्थिति ठीक हुई है, लेकिन इतनी भी ठीक नहीं हुई है जितना हमें बताया जाता है। हो सकता है हम सुपर पावर बन जाएं, हो सकता है हम फाइव ट्रिलियन इकॉनमी भी बन जाएं, लेकिन क्या है वैसे इकॉनमी का और वैसा सुपर पावर का जब हम अपने घर के बच्चों को खाना प्रोवाइड नहीं कर सकते। हम अपने नर्म बिस्तर में सो जाते हैं और कुछ गरीब है जो खाली पेट ही रात को सोना पड़ता है। जी हाँ, बहुत अलार्मिंग सिचुएशन है, बहुत सोचने वाली बात है कि इन सरकारों का क्या किया जा सकता है जो आपसे वादा करके वोट लेती है कि आपको दुनिया की हर सुख सुविधा आप तक लाकर पहुंचा देगी, लेकिन जब मौका खाने पर आता है, जो कि इंसान का सबसे बेसिक ज़रूरत है, उसको भी पूरा नहीं कर पाती है। इंसान जहां पांच बड़े सुपर पावर में से एक कंट्री बनने वाली है, वहां पे लोग यहां भूख से मरते हैं। दूसरी तरफ बात करें कि टॉप की अगर कंट्री की बात करें तो टॉप में चाइना है, कुवैत है और भी बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जहां पे खाने की कोई कमी नहीं है, यमन भी है ख़ास करके। अच्छा, आपको बताया कि सूडान, बताया जा रहा है कि सूडान, म्यांमार, हालांकि श्रीलंका की बात करते हैं। अब श्रीलंका क्योंकि अभी हाल फिलहाल श्रीलंका में बहुत बड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजरा है, उसके बावजूद वो हिंदुस्तान के ऊपर है, रैंकिंग में ऊपर है। हमने टीवीओ में बहुत देखा कि वहाँ चावल के दाम इतने हैं, आलू का दाम इतना है, दूध का दाम इतना है, लेकिन भुखमरी उतनी नहीं है। जी हाँ, ऐसा कैसे हुआ कि हिंदुस्तान इतना भुखमरी हो गया, जबकि हम one of the highest tax paying nation है। आप कोई भी सामान ख़रीदे आप टैक्स देते हैं और सुकून हमें इस बात की होती है टैक्स देने के बाद कि चलो हमारे टैक्स से गरीबों का भी कुछ भला होगा, देश की सुरक्षा का भी बेहतर होगा और इंफ्रास्ट्रक्चर भी अच्छा बनेगा। तो इंफ्रास्ट्रक्चर की बात छोड़ दे तो पहला चीज़ तो गरीबों का आता है ख्याल, जिसे सरकार खाना पहुंचाने में नाकामयाब रही है और Global Hunger Index इस बात को सीधी तौर पर दर्शाता है। पूरी दुनिया में अब इस हिंदुस्तान के इन दावों पर सवाल उठ गया है कि वो अपने घर के गरीबों को, अपने मुल्क के गरीबों को खाना भी नहीं दे पा रही है। जी हाँ, शुक्रिया।